एक बेटी ने अपने पिता के नशे की लगत को छोड़ाने के लिए एक बड़ा कदम उठाया है आपको बता दें इस बेटी ने पहली बार कावर उठाया है क्यूंकि उसे विश्वास है कि भगवान भूलेनात की क्रपा से उन एक पिता के नशे की लक्चूड आएगी और एक बार फिर घर में खुशियां लोट आएगी पिता की शराब छोड़ाने के लिए एक 14 वर्ष ये बेटी ने पहली बार कावर उठाई है अपनी मा के कहने पर वेज दादी के साथ दिल्ली से पैदल हरे द्वार पहुची और फिर जल भर कर लोट रही है दिल्ली निवासी बसंती पिछले कई सालों से कावर यात्रा कर रही है भोलेनात के प्रती आस्था और विश्वास उसे हर साल दिल्ली से हरे द्वार ले आता है उसने बताया कि बिमारी के कारण वह अक्सर परिशान रहती थी लेकिन भोले की क्रपा से न सिर्फ उसकी बिमारी ठीक हुई बलकि नया जीवन भी मिला यही कारण है कि पिछले 15 सालों से वे कावण यात्रा कर रही है पहली बार उसके साथ आई पोती आरती कहती है कि दादी और मा की प्रेड़ना से उसने कावण उठाई है बताया कि पहले पिता भी कावण लेकर हरे द्वार आते थे लेकिन पिछले दो-तीन सालों से वे नशे के आदी हो चके हैं नशे के कारण परिवार बरबादी के कगार पर पहुंच गया है उसने कहा कि अब भगवान भूले ना थी परिवार में फिर से खोई खुशियां वापस कर सकते हैं यही कारण है कि कावर लेकर वह पहली बार आई है